आउटसाइड एज चार रॉंस ने ले गेंड पढ़ने के बाद बाहर की तरफ मुव हुई श्वयब मलिक ज्यादा है तमाज से नहीं खेल सके लेकिन वो बिल्कुल बुरा नहीं मनाएंगे तुरांज आने चाहिए यही मैटर करता है स्क्वेर अप हो गए थे थोड़ा सा अच्छी डिलिवरी थी अच्छी लेंथ पे हलकी सी मूवमेंट हुई शीदा पल्ले से रोकना चार थे लेकिन ज्यादा फ्रंट फूट पे आये नहीं पर नेटरंड रेट इसी तरह के स्टोक से बेथर होगा शुब मलिक ने लेट कट किया दो फिल्डर वहां खड़े किया गये हैं लेकिन मलिक को रोकना मुश्किल हो जाता है फास तोर पर जब ये स्पिनर पर शॉट खेल रहे हूँ जादा बुरी डिलिवरी नहीं थी मलिक ने बना के ये शॉट खेला इंटिजार किया इसली लेग को थोड़ा से बेंड किया जिसकी वज़ा से कट शॉट महारत के साथ खेलने में कामयाब होए तेके बहुत लेट केला फिल्डिंग कह सकते हैं थोड़ी बेतर होनी चाहिए इस रांकी जब आप टार्गेट डिफेंड कर रहे हूं लेग साथ में ठर्न किया एक और चौका पहले विगेट कीपर कितना हैं जाने बापाएं जाने से बहुत ज़्यादा फाइन ग्लांस किया शॉट मलिक ने मलिक और कासिम दोनों एक्सेलरेट कर रहे हैं और बॉलस को बिल्कुल संभलने का मौका नहीं दे रहे हैं रही सही का सर ये फिल्डिंग में लैप्स नौर्दन के लिए मसला बंता जा रहा है अब कि अपिकेट बाइटिंग करने के लिए अची है और फास्तों पर जब अब हिट जोड़ार और चैबी शॉब मलिक को आप जब जब खराब गेंद करेंगे तो मूं की खाएंगे जा बिल्कुल खाई इस बार क्योंकर अब इस लेंद पर कि लेक साइड पर यहां बॉल करेंगे तो शॉब मलिक नहीं चोड़ने वाले हैं क्योंकि लंबी बाउंडरी भी हो जितनी भी लंबी बाउंडरी हो बहुत असानी से बाउंडरी पार करवा देते हैं और इसी की मे बनाए यहां दूसरा रंग लिए वापस लोट जाना चाहिए शॉब मलिक ने पहला रंग दोड़ते ही यह तासुर दे दिया था कासीम अकरम को गुम को वापस आना होगा अच्छा शॉब मलिक ने उन्हें खुला मैदान मिल गया एक और चौका चालीज के पेटे में पहुँच गए और शॉब मलिक के परस्तारों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं यहां यह एक्सपिरिंस है यह क्वालिडी क्रिकेट है रेलाइस कर रहे थे कि लेंथ बॉलिंग करने है अपने आपको थोड़ा रूम दिया जानते थे कि थर्ड का फील्डर थोड़ा फाइन है और प्लेस्मेंट बहुत कमाल की रही दोनों फील्डर्स के दर्मयान से यह शॉर्ट यह सिर्फ तजर्बे के साथ ही आप खेल सकते हैं लेंथ को जल्दी परक लेते हैं संच्रियां बनी थी पाकिस्तान की आनिव से उसे क्लोटी इनिक्स में उम्दा कावर ट्राइव फील्डर गुरोपने में थोड़ी सिदिकत हुई अच्छी एंटिसिपेशन थी बहुत तारीक का हिस्सार आए यह शाट श्वेब मलिक की तारीक का हिस्सार आए बहुत उम्दा कट बैक फूट से जहां एक बार फिर लेंथ को बहुत जल्दी पर रखते हुए यह ट्रेड मार्क शॉट है यह ब्रेड इन बटर है श्वेब मलिक के लिए बहुत जल्दी पॉजिशन में आ गए थे हैं और आउटसाइड यॉस पेस पे कुई मसला होना नहीं चाहिए उनको प्लेस्मेंट भी कमाल की रही बहुत ही कमाल की एने खेलने हैं यहां पे शोय मलेक लॉच् अपन्यून भान इस में चाहिए बिल्दीविर्थप्ता मुलैं प्यू Limited 13-17 तार्णी अप्रिति विसकर ये वुड़ाई है इस्ट निग्टें सॉट रिटी जजयनुवंवे। विसकर आई एपर फ़िए टो यूज़ा इसन और आ उन्री भी आपे प्साराइ से टूब तूब एग्सी प्राइग ऑटे बारि भास टैथादि को आपन रखेस अन्या it never tried to over hit it the both have batted really well calculated risk taken he's not a clean connection but mid-off is up in the ring just landed over the scores a level three Malik made sure they get there as soon as they can Zaman Khan has had a rough day and he will finish off with considering this maximum he's so deep in his crease he's expecting those Yorkers literally clubbed it away